ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नव दुर्गा नव विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नव दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नव आउशधियां हैं। ये वशदियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। नो दुरगा के नो रोपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। आयर्वेद की भाषा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती हैं। आयर्वेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। जिस सम्मंधित बीमारी से व्यक्ति पीडित हो, उसे इन नो दुर्गा में उन्ही देवियों की विशेश पूजा करने चाहिए। संपूर्ण विश्वी देवियों के स्वरूप हैं। आउशदियों से लेकर प्रिकति के भी देवियों के स्वरूप माने जा सकते हैं। जिन लोगों को जो बीमारियां हैं वो उसी हिसाब से पूजा अनुस्ठान करेंगे, तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे। देवि के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। सेश्टम सुरूप का त्याईनी यानि मोईया नवदुर्गा का छठा रूप का त्याईनी है। इसे आयरुवेद में कई नामों से जाना जाता है। जैसे अंबा, अंबालिका, अंभिका, इसके अलावा इसे मोईया अर्थात माचिका भी कहते हैं। ये कफ, पित, अधिक विकार एवं कंठ के रोग का नाश करती है। इससे पीडित रोगी को इसका सेवन और मा का त्याईनी की आराधना करनी चाहिए। अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के सात्मे स्वरूप मा काल रात्र की। और बताएंगे आपको मा काल रात्र की और शदिया महत्तु के बारे में। यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो आपसे अन्रोध है कि अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। देवी मा की कृपा आप पर सदयों बनी रहे। जै मादूर के।